नमस्कार अब आप लोग देख रहे हो कि किस तरह से आम आद्मी पाघ्टी के पीछे पढ़ गएँ यह एक के बाद रहे हैं कह रहे हैं रागव चड़ा भी अभी लंडन से लोटे हैं कह रहे हैं रागव चड़ा को भी जेल में डालेंगे थोड़े दिन में कह रहे हैं सौरभ भारदवाज को भी जेल में डालेंगे आतीशी को भी जेल में डालेंगे मैं ये सोच रहा था कि हम सब लोगों को जेल में क्यों डालना चाहते हैं हमारा कसूर क्या है हमारा कसूर ये है कि हमने दिल्ली के अंदर गरीब बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा का इंतजाम किया सरकारी स्कूल शांदार बनाए ये नहीं बना सकते इसलिए ये सरकारी स्कूल दिल्ली के रोकना चाहते है हमारा कसूर ही है कि हमने दिल्ली के अंदर महला क्लिनिक बनाए सरकारी अस्पताल बनाए लोगों के लिए फ्री दवाई का इंतजाम किया अच्छे इलाज का इंतजाम किया ये नहीं कर पा रहे इसलिए ये दिल्ली के अस्पतालों को और महला क्लिनिक को और इलाज को रोकना चाहते है हमारा कसूर ये है कि पहले दिल्ली में 10-10 घंटे बिजली के पावर कट लगते थे हमने 24 घंटे बिजली कर दी ये उस बिजली को रोकना चाहते है हमारा कसूर यह है कि हमने दिल्ली वालों की बिजली फ्री कर दी ये फ्री बिजली बंद करना चाहते हैं इन लोगों के बस की बात नहीं है फ्री बिजली करना ये हमारा कसूर है मैं प्रधान मंत्री जी को बोलना चाहता हूँ प्रधान मंत्री जी आप ये जेल-जेल का खेल खेल रहे हो, कभी एक को जेल में डालते हो, कभी मनेसिसोरिया को, कभी अर्विंद केजरिवाल को, कभी संजय सिंग को कल मैं बारा बजे अपने सभी बड़े नेताओं के साथ, MLA's, MPs, सब के साथ बारा बजे बीजेपी हेड़कॉर्टर आ रहा हूँ, जिस जिसको आप जेल में डालना चाहते हो, आप जेल में डाल लो, एक साथ जेल में डाल लो, आपको लगता है कि आप आम आदमी पार्टी के निताओं को जेल में डालके आम आदमी पार्टी को क्रश कर लोगे ऐसे आम आदमी पार्टी क्रश नहीं होने वाली आप एक पर जाड डालके देख लो आम आदमी पार्टी एक विचार है जो पूरे देश के अंदर लोगों के दिल में चला गया है जितने आप आम आदमी पार्टी के नेताओं को डालोगी जेल में उससे सौ गुना नेताओं इस ये देश पैदा करेगा कल बारा बजे मैं अपने सब ही नेताओं के साथ बीजेपी हेड़कोर्टर आ रहा हूँ जिसको आपको जेल में डालना देश जेल में ठोट